गाइस आजकल हर बंदे की ये इच्छा रहती है कि हमारी फ़ोटो क्लियर और एकदम बढ़िया आनी चाहिए, फ़ोटो में हम टाइगर श्रॉफ लगने चाहिए। अब असलियत में चाहे शक्ल लैंडी जैसी हो पर फ़ोटो टाइगर भैया जैसी आनी चाहिए। तो भाई इस चीज़ का एक ही सॉल्यूशन है कि आपके पास एक अच्छे कैमरे वाला स्मार्टफोन होना चाहिए। बिकॉज आजकल स्मार्टफोन कंपनीज अपने स्मार्टफोन में ऐसे ऐसे कैमरे प्रोवाइड करा रही हैं जिनकी क्वालिटी तुम जैसे कौवों को बगुला बना देती है। तो वो बंदे हमारे द्वारा रिकमेंड किए गए स्मार्टफोन से फोटो क्लिक करके सोशल मीडिया पर शेयर करते हुए लिखते हैं, oh my god feeling hot with thirty six others.
मस्त जोक मारा रे, ये हंस रे हलकट हंस।
तो चलिए गाइस फिजूल की बातों पर लगाते हैं लॉक। वीडियो का टॉपिक तो मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही शो कर दिया है आपको। तो इस वीडियो में कवर किया मैंने चार कैमरा स्मार्टफोन जो डी एस एल आर को भी टक्कर दे सकते हैं। सो चलिए don't waste the time, let's start the video. तो गाइज हमारा फर्स्ट जो स्मार्टफोन आता है वो आता है Realme की तरफ से एंड जिसने मार्केट में रिसेंटली कदम रखा है और इसका नाम है दोस्तों Realme 8 Pro 5G। हमारे स्मार्टफोन्स की लिस्ट को चालू करने से पहले मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि जो भी स्मार्टफोन मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में उन सभी स्मार्टफोन्स में 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी शूटर लेंस कॉमन है। सो चलिए सबसे पहले बात करते हैं हमारे फर्स्ट स्मार्टफोन की। तो आपको रियर कैमरा सेटअप में मिलने वाला है क्वाड रियर कैमरा सेटअप जिसका प्राइमरी शूटर लेंस होने वाला है 108 मेगापिक्सल का सैमसंग आईसोसेल HM2 सेंसर जो एकदम क्लियर और स्मूथ कंटेंट आपको कैप्चर करके देगा। इस प्राइमरी शूटर के साथ आपको मिलने वाला है 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस जो 119 डिग्री अल्ट्रा वाइड एंगल से आपके मोमेंट्स को कैप्चर करके देगा। अगर आप इस स्मार्टफोन से व्लॉगिंग करते हो तो आपको बहुत ही अच्छी क्वालिटी मिलेगी। इन दोनों फाड़ू सेंसर्स के साथ आपको मिलने वाला है 2 मेगापिक्सल का macro camera and 2 megapixel का डेप्थ सेंसर जो आपके रियर कैमरा सेटअप में एक अच्छा रोल प्ले करेंगे। गाइज फ्रंट कैमरा की अगर मैं बात करूं तो इसमें आपको मिलने वाला है 16 मेगापिक्सल का Sony IMX471 in display selfie camera जिसकी वीडियोग्राफी एंड फोटोग्राफी जो क्वालिटी है वो नेक्स्ट लेवल है। सो चलिए गाइस कैमरा सेटअप डिस्कस करने के बाद अब बात कर लेते हैं स्मार्टफोन के अदर फीचर्स के बारे में। स्मार्टफोन के अदर फीचर्स को कवर करने का मेरा एक बहुत बड़ा रीजन है बिकॉज ओनली कैमरा सेटअप के बेस पर हम कोई भी स्मार्टफोन नहीं ले सकते। उसमें अच्छा प्रोसेसर होना चाहिए, अच्छी डिस्प्ले होनी चाहिए, मतलब सर्वगुण संपन्न होना चाहिए। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में तो इसमें आपको मिलने वाली है 6.4 इंचेस की सुपर एमोलेड पंच होल डिस्प्ले जिसपे आपको मिल जाएगी 180 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट। इसके बाद आपके टैब की जो एक्टिविटी है वो बहुत स्पीडली शो होगी। लगभग साढ़े छह इंच की डिस्प्ले में आपको गेमिंग और स्ट्रीमिंग करके भरपूर आनंद मिलेगा। गाइस गेमिंग से याद आया कि इसमें आपको मिलने वाला है क्वालकॉम के स्नैपड्रैगन 720G octa core processor का चिपसेट जो आपको हार्ड गेमिंग और स्ट्रीमिंग करवाने में आपका पूरा साथ देगा। गाइस स्मार्टफोन के स्टोरेज की बात की जाए तो इसमें आपको दो वेरिएंट मिलने वाले हैं जिसमें आपको मिलेगी सिक्स एंड एट जीबी की RAM and one twenty eight GB की रोम एंड पेमेंट जो है वो आपको वेरिएंट के अकॉर्डिंग पे करना होगा। इन सभी के साथ आपको मिलने वाली है पैंतालीस सौ एम एच की मैसिव बैटरी जिसको चार्ज करने के लिए मिलने वाला है आपको 50 वाट का सुपर डार्ट चार्जर। तो गाइस इन सभी बेस्ट फीचर्स के साथ आपको ये स्मार्टफोन मिलने वाला है जिसके लिए आपको पे करने पड़ेंगे ओनली सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। अगर आपको ये स्मार्टफोन अच्छा नहीं लगा तो कोई बात नहीं, हमारी लिस्ट में तीन स्मार्टफोन और पेंडिंग पड़े हैं।
गाइस इस स्मार्टफोन ने भी मार्केट में रिसेंटली एंट्री मारी है और ये लोगों के द्वारा बहुत ज़्यादा पसंद भी किया जा रहा है, बिकॉज एक ब्यूटीफुल क्राफ्टेड डिज़ाइन के साथ आपको ये स्मार्टफोन मिलता है जो बहुत ही स्टाइलिश और प्रीमियम लगता है। सो गाइस चलिए इसमें भी बात करते हैं स्मार्टफोन के कैमरा सेटअप के बारे में। तो इस स्मार्टफोन में आपको रियर में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप मिलेगा, जिसका प्राइमरी कैमरा मिलेगा आपको 108 मेगापिक्सल का एंड सेकंड कैमरा होगा 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस और इसका लास्ट एंड फाइनल जो कैमरा होगा वो होगा 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर। दोस्तों मोटोरोला के जो रिसेंटली स्मार्टफोन लॉन्च हुए हैं मार्केट में, उन स्मार्टफोन्स के कैमरा की वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी का रेजोल्यूशन बहुत हाई रहता है। इसी के कारण मोटोरोला के कैमरा जो है आजकल बहुत ज़्यादा चर्चा में रहते हैं। दोस्तों रियर कैमरा सेटअप की बात करने के बाद अब बात करते हैं स्मार्टफोन के फ्रंट कैमरा के बारे में, जिसमें आपको मिलने वाला है 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा एंड इस स्मार्टफोन में आपको टाइम लैप्स, हाइपर लैप्स जैसे वीडियोग्राफी फीचर्स भी आपको मिलेंगे। सो आप मोटोरोला के इस स्मार्टफोन से एक अच्छी वीडियोग्राफी एंड फोटोग्राफी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं स्मार्टफोन के कुछ गेमिंग फीचर्स के बारे में। तो इसके चिपसेट की बात करूं तो इसमें आपको मिलने वाला है क्वालकॉम की तरफ से Qualcomm Snapdragon 732G octa core processor, जो हमारे पिछले स्मार्टफोन Realme 8 Pro के मुकाबले थोड़ा हार्ड है। एंड इस चिपसेट के साथ आपको मिलने वाला है एड्रेनो 618 ग्राफिक्स का सपोर्ट, जो आपकी गेमिंग को और भी स्मूथ और शार्प बनाएगी। डिस्प्ले की अगर मैं बात करूं तो इसमें आपको देखने को मिलेगी 6.8 इंचेस की IPS LCD punch hole display, जिसके साथ आपको देखने को मिलेगी 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट, जो आपके स्मार्टफोन को फास्टली रन करने में मदद करेगी। पावर बैकअप की बात करूं तो 6000 mAh की मैसिव बैटरी आपको इसमें प्रोवाइडेड होगी, जिसको चार्ज करने के लिए आपको मिलेगा 20 वाट का चार्जिंग सपोर्ट, जो मुझे इस स्मार्टफोन में थोड़ा सा वीक पॉइंट लगा। रैम एंड रोम की बात करूं तो इसमें आपको रैम एंड रोम भी अच्छी खासी मिलेगी। सिक्स जी बी की RAM and one twenty eight G B की रोम आपको इसमें प्रोवाइडेड होगी, but you will not get any dedicated slot in this mobile. Finally guys बात कर लेते हैं स्मार्टफोन के प्राइस के बारे में। तो इसके लिए आपको पे करना पड़ेगा सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। दोस्तों ये स्मार्टफोन हमारे पिछले स्मार्टफोन्स के मुकाबले थोड़ा पुराना है, बट बीस हज़ार तक की प्राइस रेंज में 108 मेगापिक्सल का कैमरा देने वाला ये पहला स्मार्टफोन था। सो चलिए इसमें भी बात करते हैं स्मार्टफोन के कैमरा सेटअप के बारे में। तो इस स्मार्टफोन में भी आपको बाकी स्मार्टफोन्स की तरह एक चीज़ ज़रूर कॉमन मिलेगी, वो है 108 मेगापिक्सल कैमरा। दोस्तों रियर में आपको मिलने वाला है क्वाड रियर कैमरा सेटअप, जिसका प्राइमरी कैमरा होगा 108 मेगापिक्सल का, अल्ट्रा वाइड कैमरा होगा 8 मेगापिक्सल का, 2 मेगापिक्सल का macro camera and 2 megapixel का डेप्थ सेंसर आपको इसमें मिलेगा। इसकी भी वीडियोग्राफी एंड फोटोग्राफी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, अगर आप व्लॉग्स वगैरह शूट करना चाहो तो अच्छी तरह से कर सकते हो। वहीं फ्रंट में आपको मिलने वाला है 16 मेगापिक्सल का इन डिस्प्ले सेल्फी कैमरा, जिसमें आपको beauty mode, night mode and time lapse जैसे वीडियोग्राफी एंड फोटोग्राफी फीचर्स मिलेंगे, जिसके जरिए आप अच्छी फोटोग्राफी एंड वीडियोग्राफी कर सकते हैं। डिस्प्ले फीचर्स की मैं बात करूं तो इसमें आपको मिलने वाली है 120 हर्ट्ज की 6.67 इंचेस की IPS LCD punch hole display, जिसमें आप गेमिंग और स्ट्रीमिंग का भरपूर आनंद ले सकते हैं। दोस्तों स्मार्टफोन की जो डिस्प्ले है वो बहुत ही स्मूथ एंड शार्प है एंड इसमें आपको मिल जाएगा कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन, जिससे आपका स्मार्टफोन अगर डैमेज चांसेस की कंडीशन में चला जाए तो आपके डैमेज चांसेस बहुत ज़्यादा कम रहेंगे। प्रोसेसर की मैं बात करूं तो इसमें आपको मिलने वाला है क्वालकम की तरफ से Qualcomm Snapdragon 750G octa core processor का चिपसेट, जो हमारे पिछले दो स्मार्टफोन्स के कंपैरिजन में बहुत हार्ड है। इसमें आप कितने भी बड़े गेम्स हो स्मूथली प्ले कर सकते हैं। वेरिएंट्स की अगर मैं बात करूं तो इसमें आपको मिलने वाले हैं दो वेरिएंट, जिसमें आपको पहला वेरिएंट मिलेगा six G B RAM and one twenty eight G B ROM वाला, एंड सेकंड जो इसका वेरिएंट आपको मिलेगा eight G B RAM and one twenty eight G B ROM वाला। सो आपको पेमेंट भी वेरिएंट के अकॉर्डिंग पे करना पड़ेगा। बैटरी परफॉर्मेंस की बात करूं तो इसमें आपको अड़तालीस सौ एम एच की मैसिव बैटरी मिलने वाली है, बट ये पॉइंट मुझे थोड़ा सा इसका वीक पॉइंट लगा, क्योंकि इस प्राइस सेगमेंट में आपको कम से कम छः हज़ार एम एच की बैटरी तो प्रोवाइड करानी थी यार। एंड इस बैटरी को चार्ज करने के लिए मिलने वाला है आपको तैंतीस वाट का fast charging support. Finally guys, phone के प्राइस की बात की जाए तो इसके लिए आपको पे करने पड़ेंगे इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। स्मार्टफोन की प्राइस फ्लैक्चुएट होती रहती है तो प्लीज़ डोंट माइंड, थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ तो करोगे यार भाई के लिए। दोस्तों ये स्मार्टफोन भी आपको बेसिकली मिलता है 108 मेगापिक्सल के प्राइमरी कैमरा के साथ, जिसके रियर में आपको मिलने वाला है quad rear camera setup and 108 megapixel के प्राइमरी शूटर लेंस के साथ आपको मिलने वाले 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस, जो आपके मोमेंट्स को 118 डिग्री तक के दायरे तक कैप्चर करेगा। इन दोनों कैमरा के साथ आपको मिलने वाले सपोर्टिव कैमरा के रूप में 5 मेगापिक्सल का super tele macro camera and 2 megapixel का डेप्थ सेंसर। इसकी भी वीडियोग्राफी एंड फोटोग्राफी क्वालिटी अच्छी है, बट फर्स्ट के जो तीन स्मार्टफोन है उनके मुकाबले थोड़ी लूज है। फ्रंट कैमरा की अगर मैं बात करूं तो फ्रंट कैमरा में आपको मिलने वाला है 16 मेगापिक्सल का in display selfie camera and इसमें भी आपको night mode, beauty mode and time lapse जैसे वीडियोग्राफी एंड फोटोग्राफी फीचर्स मिलेंगे। स्मार्टफोन के अदर फीचर्स की मैं बात करूं तो इसमें आपको मिलने वाली है 6.67 इंचेस की full H D plus super AMOLED punch hole display, जिसकी रिफ्रेश रेट होने वाली है 120 हर्ट्ज, जिससे आपकी फिंगर के एक टैप के कारण स्क्रीन घोड़े की तरह दौड़ने लगेगी। स्मार्टफोन की प्रोसेसर की अगर मैं बात करूं तो इसमें आपको मिलने वाला है क्वालकॉम की तरफ से Qualcomm Snapdragon 732G octa core processor, जो एक अच्छा गेमिंग प्रोसेसर भी है। इसमें आप बेझिझक गेमिंग कर सकते हैं। दोस्तों फ़ोन के रैम एंड रोम की बात की जाए तो इसमें आपको बेसिकली दो वेरिएंट मिलेंगे। इसका पहला जो वेरिएंट होगा वो होगा six G B RAM and one twenty eight G B ROM वाला एंड सेकेंड वेरिएंट होगा eight G B RAM and one twenty eight G B ROM वाला। एंड इसकी स्टार्टिंग जो प्राइस होगी वो होगी अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये एंड इसके बाद जैसे जैसे वेरिएंट बढ़ता जाएगा उस हिसाब से आपको पे करना पड़ेगा। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हुए बात की जाए स्मार्टफोन की बैटरी की तो इसमें आपको मिलेगी पाँच हज़ार बीस एम एच की मैसिव बैटरी, जो आपकी गेमिंग और स्ट्रीमिंग के साथ साथ अदर एंड्रॉयड फीचर्स को भी पूरी तरह सपोर्ट करेगी। एंड इस बैटरी के साथ आपको मिलने वाला है 33 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट, जिसमें कंपनी छाती ठोक के क्लेम करती है कि 75 मिनट में आपको 100% चार्ज कर देगी। गाइस स्मार्टफोन के अदर एडिशनल फीचर्स की मैं बात करूं तो इसमें आपको मिल जाएगा 3.5 point five M M jack and dual stereo speakers, जो आपको बहुत ही अच्छी साउंड क्वालिटी प्रोवाइड कराएंगे। तो गाइस सभी स्मार्टफोन्स को मैंने मेन मेन फीचर्स के साथ एक्सप्लेन कर दिया है और आपको कौन सा स्मार्टफोन अच्छा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो पर अगर नए हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो एंड अपने घंटे को ज़ोर से दबा लो ताकि हमारे चैनल की कोई भी अपडेट आपसे ना छूटे। ओके गाइज मैं भी चलता हूँ अब, take care, bye bye, see you again, जय हिंद।